नमस्ते दोस्तों मैं गैत्री गैत्री के देशी किचन में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम ऐसी रेशिपी लेके आएं कि इसको आप चाय के साथ ऐसे ही खा सकते हैं या तो पिर पूड़ी पर अठा के साथ खा सकते हैं तो हम आज बनाएंगे जीरा आलू जो बिल्कुल है बनाना और इसमें ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है फटाफ़ट ये बनकर तेयार हो जाता है तो कि ऐहलो लिया हूआ है यह हमारे रिद्वाले आलू इसके बाद हम इसके रेश्पी बनाएंगे तो हम इसी तरह से निकाल लेंगे आलू के छिलके सारे उतार लेंगे और देखिए यह आलू का कलर चेंज लग रहा है यह थोड़ा साइस का अंदर साइज का चेंज है और ना तो हुआट वाले के वाइट रहते तो आप ऐसा नही आलू का बनाएं वाइट आलू का भी बनता है तो आलू कोई भी हो चलेगा बनाने में कोई प्रब्लम नहीं है उसमें यह कभी-कभी मिलता है तो हमने ले लिया था इसलिए हम इसकी रेश्पी बना रहे हैं और ना तो हाइट आलू की ही बनाते तो हमने सारे आलू के छिलक करेंगे और हमको अलू कर लेना एक घंटे पहले उसके बाद हमेठ ठंडा करने के लिए एक घंटे के लिए रख देना है पिल्कुल ठंडा हो जाए तभी यह चूश् Ο आलू और जब ठंडे हो जाते हैं तो यह पकाते समय तूटते नहीं है इसलिए हमें ठंडा आलू इस्तेमाल करना है रेसिपी बनाने में तो हम देखिए इस तरह इसी तरह सारे आलू को काट लेंगे टुकडों में हमने काट लिया है सारे आलू यह देखिए अब हम हमने procent दिया है कड़ा ही और इसमें डालेंगे सर्शो का तेल सर्शो के तेल की हिरेस भी अच्छी बनती है कि विए सब्जियां सर्षो के तेल में ही बनाना चाहिए इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है और सर्षो का तेल सेहत के लिए बहुत फायदे मंद होता है यह हाड के लिए बहुत अच्छा होता है सर्षो का तेल इसलिए हमें सबजियां ज्यादा कर सर्षो के तेल में ही बनाना चाहिए ले और इसमें आपा म्स दाल ढए है अद्रक कुटी हुई हुम कूट के अद्रक डाला था और हमने लैसंप।। बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया। बिलना लैसंप यौहाख के हम बना रहे हैं और दो हरी मिर्च थी, तो हमने इनको काट लिया था, इन्हें भी डाल दिया है, हमारे जीरा अच्छे से पक चुके हैं, और जीरा हम एक स्पून से ज्यादा डाला था, जीरा थोड़ी ज्यादा डालना चाहिए, तो अब हम इसमें डाल दिया है आलू, हमारे जीरा अच्छे से अब हम high flame में आलू को पकाएंगे इसका color change होने तक हम आलू को चलाते हुए पकाएंगे अच्छे से इसका सुनेहरा color अलका हो जाएगा आलू का तब हम इसमें मसाले डालेंगे इसी तरह हम चलाते हुए पकाएंगे और यह बहुत tasty लगता है सब्जी नहीं मिलती है तो आप ऐसे ही जीरा आलू बनाके और रोटी सब्जी खा सकते हैं जीरा आलू और रोटी और पूड़ी परेठा के साथ भी खा सकते हैं बच्चों को टिफिं में भी दे सकते हैं इस्कूल में और टिफिन में भी अच्छा रहता है अब हम इसमें डालेंगे मसाले हमारे अलो का कलर चेंज हो गया तो हमने डाला है गरम मसाला हम थोड़ा ही डाला है वह जद नहीं डाला है और अब डालेंगे हम आधा ही स्पून हल्दी पॉडर और इसमें स्वाद के अनु पॉडर डाल देंगे और हम इसको चलाएंगे मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और भूनेंगे इसमें ज्यादा कोई मसाले नहीं पड़ते हैं हम इसी तरह पकाएंगे चलाते हुए टाइम भी नहीं लगता है इसमें ज्यादा और हम लाल मिर्च पॉडर नहीं डाला है हमने हरी मिर्च इंडाल दी थी हमारी हरी मिर्च बहुत तीकी थी इसलिए हमने लाल मिर्च पॉडर नहीं डाला है और इसको अब हम ढखकन ढखके थ तोड़ी देर तक पकाएंगे, हम लो फ्लेम में पकाएंगे, इस से मसाला भी अच्छे से चिपक जाएगा आलू में, और देखिए हमने ढकन निकाल दिया है, तो देखिए हमारे मसाले अच्छे से चिपक चुके हैं आलू में, और आलू भी बिल्कुल नहीं टूटे हुए ह यदि हम boil करके तुरंट गरम गरम आलू की रेश्पी बनाते तो हमारे आलू भी खर जाते रेश्पी बनाते समाई तो हमारे आलू एकदम खड़े-खड़े हैं और देखिए हम तोड़के भी तीखा रहा हैं अच्छे से पक भी गए हैं तो हम इसी तरह पकाते वें चलाते विए पकाना हैं और हमारी सब्जी पक चुकी है आप हम इसको थोड़ी से और चला देते हैं जले नहीं नीचे से और थोड़ी देर हम développement Hloveyau में इसी तरह आलू को और भुनेंगे पकाएंगे थोड़ी देर तक और इससे जो इसकी खुशबू है और अच्छी आजाएगी और यह है चाट मसाला तो हम थोड़ी से उपर से चाट मसाला डाल देंगे इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो हमने चाट मसाला डाल दिया और आलूओं में अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे तो देखे हमारे जीरा आलू बन कर तैयार है और बहुत ही अच्छे बने हुए हैं इसमें ज्यादा टाइम भी नहीं लगा है तो अब हम सर्व कर लेते हैं एक बरतन में और देखे कितने अच्छे आलू एकदम से खड़े खड़े बने हैं हमारे जीरा आलू कभी कोई त्योहार हो तो आप पूडियों के साथ बना सकते हैं कोई पूजा पाठ है तो लोग बनाते हैं जीरा आलू और देखे हमारी रेश्पी कितनी अच्छी बनी है और उपर से हम हरी धनिया से गार्णिस कर देंगे तो दोस्तो आज की रेश्पी मेरी आपको कैसी लगी यदि मेरी रेश्पी अच्छी लगी हो तो प्लीज कमेंट में बताइए और आज हमने बनाया है जीरा आलू तो दोस्तो ये ऐसी रेश्पी है कि आप कभी भी इसको बना के खा सकते हैं और खिला भी सकते हैं बच्चों को टिफिन में भी इसको दे सकते हैं तो दोस्तो आज हमने बनाया है जीरा आलू तो यदि मेरी रेश्पी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर करें तो दोस्तो नमस्ते बाई बाई